सब्सक्राइब करने जा रहे है कि टेक्स-फ्री शॉपिंग कैसे किया जाए यूरोप में अगर शॉपिंग करना है आपको तो पैसे कैसे बचा सकते हो आप तो हम लोग पाच्छे चीजे देखेंगे जिसमें आप इलिजीबल होके पहले ये कंफर्म करेंगे टेक्स-फ्री अगर आप इलिजीबल हो शॉपिंग कैसे किया जाए तो पहली चीज आप जैसा मैं चेक रीपब्लिक का एक्जामपल दे रहा हूं आप चेक रीपब्लिक में काम कर रहे हो आप चेक रीपब्लिक में स्टुडेंड हो चेक रीपब्लिक में अगर आप रह रहे हो तो आप के लिए इलिजीबल नहीं हो तूरिस्ट को ही आ रहा है जैसा मैं टूरिस्ट एज टूरिस्ट आया हूं मेरा जो जर्नी है 21 दिन के अंदर रहेगा 21 दिन में मैं यह कंट्री छोड़ देने वाला हूं और मैंने सारा शॉपिंग प्राक से किया है चेक रिपब्लिक से किया है क चॉपिंग के बाद जबी आप बिल लेने जाते हो तो बिल काउंटर से आपको सारी इंफर्मेशन लेनी है और देखते हैं चेक रिपब्लिक ने लिविट है एक स्टोर में एक बिल आपका 2000 चेक क्राउंज का होना चाहिए धोजार के नीचे कर रहेगा तो आपको टैक्स बेनिफिट नहीं मिलेगा दूसरी बात आप 21 दिन में कंट्री छोड़ के जा रहे हो तो ही आप टैक्स बेनिफिट क्लेम कर सकते हो घॉत को टैक्स फ्री रिसीट मांगनी एं उसको बताना है किमुझे टैक्स फ्री पोफ एक अप्रच्छ में कॉम पर टेक्स पर में करने के बाद पर टेक्स है एक पर घ्र आपको हर शौप में एक बोड लगाया दिखने का थे यूरोप में अगर जाते ओप पर चोपिंग करते हो फो तो है गाहिक जोपक्ता आप्रणे की जरूरोफ नहीं है तो ताइस के इ तो आपको जो शॉप उनर है या शॉप एंप्लोई है जब आप फाइनल बिल लेते हो तो उसको बोलना होता है कि मेरे को टेक्स बेनिफिट चीए टेक्स फ्री शॉपिंग करना है यह पैसा वापस मिल सकता है टेक्स का कुछ साड़े बारा तेरा परसंट कुछ टेक्स वाप क्राउन इनका लोकल करन्सी है तो अगर मैं 2000 का एक बिल बना हूं तो मेरे को पैसा रिफंड होगा मिनिम्मम 2000 का शॉपिंग होना चाहिए तो मैंने 2000 के तीन बनाये तो मुझे 600 सम्तिंग कुछ तो 650 क्राउं वापस मिला है उसका प्रोसेस हम लोग डिटेल में देखेंगे क मैंने बोला कि मुझे टेक्स रिषिट चीए तो उसने मुझे टेक्स रिषिट दिए तो यह ऐसी टेक्स रिषिट दिखती है बेसिकली मैंने कहा कि यहाँ पर मेरा इंफॉर्मेशन डाला यह टेक्स ऑफिसर जो है उनके पास में मैं रिफंड के लिए उन्होंने पूछा आपका पासपोर्ट इकाए उनको पासपोर्ट पीकाने के बाद में उन्होंने मुझे से क्रेट कार्ट नमबर पुचा है अगर Till. अग्र आपको कैश पैसा वापस चीए तो आपको क्रेट का नंबर देना होगा है तो क्यू देना होता ह ह Beim का ट की आपको आज ही टेक्स रि अप्र शुलेगा यह इनवलप में इस चीज को ढ़लके का अपको किस्टम ऑफिसर जहां से चेक-ई करते हो आप airport पे चेक-ई के पहले कस्टम ऑफिसर रहेगा कस्टम में को अश्कुलेर करना है तो बेसिकली क्या होता है यहां से यह जो है यहां से मुझे अभी यह मैडम ने स्टैंप दिया है यह स्टैंप होने के बाद में कस्तम आपिसर यहां पर स्टैंप लगाएगा तो यहां पर स्टैंप लगाने के बाद में इसको लेके इसमें डालके जो भी कुरियर का पहला बॉक्स वहां पर कस्तम आपिसर को पू for tax refund uh queries so here they stamp now here custom will stamp here the custom will stamp here i have debit card you basically have to go here first and then take the stamp from the custom officer then you can go for exchange you know you don't need to submit your credit card details or debit card details so so first you go here if you don't have debit cards or credit card then you get the stamp from here and then you go there then take the tax back packed now after stamping and we are going to put this one here so your claim is done all tax refund checks stamped by customer the courier box that will reach the custom officer in eu he will verify all your details once he verifies all your details he will approve it and your process will get processed if you don't send it within 21 days you have given your card details here in tax refund office they will deduct money with with penalty how much money they'll deduct so yeah i have declaration so i have received 650 back and if i don't submit within 21 days i will have to pay this much of money which is 1023.50 check crowns that's a local currency here so you need to understand if you are claiming tax you need to follow all the guidelines which is provided here if you miss it you'll pay penalty so dosto do company i check republic mein ek hai jhaan se mehne karvaaya hai that is global blue or ek dusra hai dusra hai premier tax free so premier tax free you do company hai dono ke boxes up ko airport pe dikhenge check republic ke kaafi kaafi european countries mein different hoata hai so they are just a consultant you just need to ask wherever you shop you ask the shop owner where are where will i find these people they will let you know if you like this video give a like if you like this video give a like if you haven't subscribed to our channel subscribe to please subscribe कीजिए कोई भी क्वेरीज है कोई भी क्वेरीज है कोई भी क्वेस्चन है कमेंट बॉक्स में डालिए i'll reply to your queries thank you